दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gautam online study में। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज हम आपके लिए प्रोवाइड कर रहे हैं वीडियो, थोड़ा सा पढ़ाई से हट के वीडियो है ये, ठीक है, जो कि किसानों के लिए किसानों के लिए खुशखबरी है, कर्ज माफ़ी के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं, जो कि अभी की न्यूज़ है, ठीक है। अब तो सबकी कर्ज माफ़ी की जाएगी क्योंकि डेडलाइन जो थी आपके, जो पहले आपके कम थी वो अब बढ़ा दी गई है। तो चलिए अब हम लास्ट तक आपको सब कुछ बताएँगे, तो आप लास्ट तक वीडियो को देखें और लाइक करें और शेयर करें अपने सभी दोस्तों को, सोशल साइट जितने भी हो आपके पास सभी जगह शेयर ज़रूर करें, ठीक है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं और उस जानकारी पे लेके चलते हैं। तो ये देखिए, आप ये देख रहे हैं कि नई दुनिया, नई दुनिया की न्यूज़ है ये, ठीक है, मध्य प्रदेश भोपाल। और ये देखिए पब्लिश डेट कब की है, सैटरडे फाइव जनवरी, ठीक है, सैटरडे फाइव जनवरी। टाइम भी आप देख रहे हैं, कोई ओल्ड न्यूज़ नहीं है, ठीक है। कर्ज माफ़ी के प्रस्ताव पर मुहर, 55 लाख किसानों को होगा फ़ायदा, ठीक है। क्यों फ़ायदा होगा तो सब कुछ थोड़ा सा हम डिटेल से आपको बता देते हैं, ठीक है। पहले से हमने आपको बता दिया है कि थोड़ा सा पढ़ाई से हटके वीडियो है ये, ठीक है। क्या है कि कमलनाथ कैबिनेट ने कर्ज माफ़ी योजना के तहत सरकार का जोर लघु और सीमांत किसानों पर रहेगा, ठीक है। सभी बैंक, बैंकों से लिया गया कर्जा माफ़ होगा, ठीक है, सभी बैंकों से लिया गया कर्जा भी माफ़ होगा, ठीक है। अब देखिए डिटेल से बताते हैं आपको, बस आप लास्ट तक जुड़े रहें और शेयर करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। देखिए विभागों के बंटवारे के बाद आज कमलनाथ कैबिनेट की पहली बैठक हुई। इस बैठक में किसानों की कर्ज माफ़ी को औपचारिक मंजूरी दी गई है, ठीक है। बैठक के बाद उच्च शिक्षा मंत्री जो आपके जीतू पटवारी ने बताया कि मुख्य फसल ऋण माफ़ी योजना में किसानों का दो लाख तक का कर्जा माफ़ किया गया है, ठीक है। पहले क्या थी डेट? पहले थी आपके थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 थी, ठीक है। कितनी डेट तक का किसानों ने जो लोन लिया था उन्हें शामिल किया गया था, लेकिन लेकिन अब योजना का लाभ कितना कर दिया गया है आपके 12 दिसंबर 2018 12 दिसंबर 2018 के बीच लोन लेने वाले किसान भी शामिल होंगे इसमें, और जो 12 दिसंबर 2018 के बीच आता है जिसने भी लोन लिया है, ठीक है, तो सभी का माफ़ कर दिया जाएगा, ठीक है। इसीलिए 55 लाख किसानों को और फ़ायदा होने वाला है, जो आपकी डेडलाइन बढ़ा दी गई है, ठीक है, किसानों की कर्ज माफ़ी की। फिर देखिए और क्या बोला गया इसमें कि इस योजना से पूरे प्रदेश के लगभग 55 लाख किसानों को फ़ायदा मिलेगा जो आपके फार्मर्स हैं। सरकार ने सबसे ज़्यादा जोर लघु और सीमांत किसानों को फ़ायदा पहुंचाने पर दिया है, ठीक है। लगभग 35 लाख आपके ऐसे फार्मर्स हैं जिनका किसानों का कर्जा माफ़ होगा, फिर चाहे किसानों ने सहकारी, सार्वजनिक क्षेत्र या क्षेत्रीय बैंकों से कर्जा लिया हो, ठीक है। आपके जो 22 फरवरी 22 फरवरी से किसानों के खातों में राहत राशि पहुँचने लगेगी, ठीक है। 22 फरवरी से आपके किसानों का जो जिन, जिनका अकाउंट है, उनके राशि पहुँचने लगेगी और उनका कर्ज माफ़ी हो जाएगी, ठीक है। और विकास खंड के मुख्य कार्यपालन अधिकारी पर योजना को अमली जामा पहनाने की ज़िम्मेदारी होगी और आपके 26 जनवरी 26 जनवरी से किसानों से कर्ज माफ़ी के फॉर्म भराए जाएँगे, ठीक है। फॉर्म भी भराए जाएँगे आपके कर्ज माफ़ी के, जिनका भी कर्ज लोन लिया गया है सभी को फॉर्म भरना पड़ेगा। आपके डेट भी दी गई है ट्वेंटी सिक्स जनवरी के बाद, ठीक है। साथ में ये मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के तहत फिफ्टी वन थाउज़ेंड की सहयोग राशि देने पर कैबिनेट की औपचारिक मंजूरी भी मिल गई है, ठीक है। तो यही न्यूज़ थी आपके लिए जो कि पढ़ाई से हटके थी और मैं अपने चैनल में प्रोवाइड किया मैंने, ठीक है। तो आपको पहले से मैंने बता दिया था कि ये थोड़ा सा पढ़ाई से हटके वीडियो है, ठीक है, जो कि आपके किसानों के लाभ के लिए है, उनके लिए खुशखबरी है, ठीक है, कर्ज माफ़ी के बारे में, ठीक है। तो आप सभी अगर देखते हैं वीडियो को तो शेयर ज़रूर करें ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे ज़्यादा से लोग जुड़ सके और हर तरह की सुविधा हमारे चैनल में प्रोवाइड की जा सके, ठीक है। तो शेयर ज़रूर करें आप सभी और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया है। हर तरह की अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती है, तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको समय समय पर हर तरह की हमारे चैनल में उपलब्ध होती रहे, ठीक है। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट अपडेट में। Thank you.